दोस्तों अगर खाने पीने के चीजों का हर सही ग्यान ना हो तो फाइदें पूचाने वाले चीज भी नुक्सान दे सकती हैं जैसे दोथ के साथ कई ऐसे चीजे हैं जिनका सेवन करने से शरीर में ऐसे बनने के समस्या हो सकती है ऐसे में आयोरवेद के अनुसार दोथ के साथ कई ऐसे चीजे हैं जिनने खाने से मना किया गया है तो आईए जानते हैं उन चीजों के बारे में जिनका सेवन दूद के साथ नहीं करना चाहिए लेकिन उससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक करतें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें दोस्तों आरवेद के अनुसार दूद और केला एक साथ सेवन नहीं करना चाहिए बहुसे लोगी सोचते हैं कि दूध और केला साथ में खाने से सहर बनती हैं लेकिन यह गलत है आयो बेट के नुसर दूध के साथ केला खाने को वर्चित किया गया है इन्हें एक खाने से शरीर को हाने पहुशती है हम जो भी खाते हैं उसे अगनी यान डाजिस्टिफ हायर पचाती है ठीक उसी तरह जिस तरह साधारन आग में कोई जुलन शील पदार डालने पर आग फैलती है उसी तरह हम जो भी खाते हैं उससे हमारे शरीर की अगनी प्रभावित होती है और इससे हमारे पात्र शक्ती कमजोर हो जाती है इससे हमारे शरीर में टॉक्सिन बढ़ने लगता है और हम बिबालियों की शिकार हो जाते है पाचन अगनी को कमजोर करने से बचाने के लिए आपको दूत के साथ कुछ चीज़े नहीं खाने चाहिए खास कर अंडा, मास और मचली इस बात का खास ख्याल रखना चाहिए कि आपको अंडा, मास और मचली यानि नॉन्वेस के साथ दोर्थ का सेवन नहीं करना चाहिए इससे आपको ऐसे की समस्या हो सकती है चैरिस आप लोगों को तो अच्छे तरह से पता होगा इसका इस्तमाल लोग जादा तर शेक बनाने में करते हैं जैसे मैंगो शेक, बनारा शेक और मिल्क शेक में चैरिस का इस्तमाल किया जाता है जबकि इन दोनों का साथ में सेवन आयुडवेद में वर्चित माना गया है आप चेरी खाने के दो घंटे बाद दोथ पी सकते हैं लेकिन दोनों चीजों का सेवन एक साथ ना करे तो अच्छा है खटे फल दोथ के साथ आपको खटे फल जैसे संत्रा, नीबू, इमली, आमला, ग्रेन अपल और अननाज लेने से परहिस करना चाहिए दोथ के साथ इन चीजों का सेवन करने से आपको पेट से जोड़ी समस्याएं हो सकती हैं ऐसे में खटे फल खाने के बाद भी दो तिन खंटे तक दोथ नहीं पीना चाहिए दही वैसे तो दही और दोथ का कोई में नहीं है लेकिन फिर भी कुछ लोग दोथ के साथ दही डालकर शर्वत ये शिकंजी बनाते हैं जिससे आपके ड्रिंक्स का टेश तो बढ़ जाता है लेकिन आपके सिहत के लिहास से ये आपके लिए फाइदे मंद नहीं होता मूली मूली खाने के बाद पानी पीने के लिए मना किया जाता है क्योंकि इससे आपका गला खराब होने के साथ आपको खासी के समस्या भी हो सकती है वहीं मूली के साथ दोथ पीना पानी के तुलना में कहीं ज़्यादा हाने कारब हो सकता है दोस्तों खाने पीने के चीजे तो आपको खुदरत ने दी हैं तो आप खूब खाएं और अपने दोस्तों को भी खिलाएं लेकिन उसी तरह जिस तरह मैंने आपको इस वीडियो में बताया है तो आज के लिए पस इतना ही मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार